Hello everyone, और आज हम बात करेंगे मीशो के बारे में मीशो इंडिया का एक ऐसा स्टार्टप जिसने e-commerce के अंदर एक disruption ला दिया अपनी कमाल के strategies के चलते ये एक साल के अंदर 1 billion dollar के valuation से 5 billion dollar के valuation तक पहुँच चुका है और इस शांदार स्टार्टप की शुरुआत थी 2015 में जहां डेली आई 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 टी के दो क्लासमेट विदित और संजीव ने मिलकर के इसे शुरू किया बेराल दोनों ही इंडिविजल अपने education के time period में किसी business या start-up में interested नहीं थे दोनों ही इंडिविजल की preference job करना थी इसलिए संजीव ने अपनी पढ़ाई के बाद Sony Corporation को join कर लिया वहीं विदित ने ITC को join कर लिया और दोनों ही अच्छे payment pack पे काम करे थे लेकिन काम करते वे संजीव को समझ में आया कि किस तरह से इंडिया के अंदर startup का culture build up होने लगा है किस तरह से इंडिया के अंदर startup का trend आने लगा है इसलिए उन्होंने अपने classmate विदित को phone किया और उन्हें समझाया कि हमें भी अपनी job को छोड़के किसी startup को join कर लेना चाहिए लेकिन विदित भी क्योंकि उनके classmate थे, same education थी और दोनों का same mindset था इसलिए विदित ने उन्हें गाइड किया कि हमें किसी startup को join नहीं करना चाहिए बलकि हमें हमारा खुद का एक startup शुरू करना चाहिए और इस बात पर संजीव और विदित ने मिलकर के अपनी existing अच्छी payment job को छोड़कर के एक startup शुरू किया जिसका नाम इन्होंने रखा fashion year fashion year एक ऐसा business model था जो consumer को ये facility देता था कि आप अपनी आसपास की दुकान से कोई भी product को खरी देंगे तो fashion year की app के थूँ वो आपके घर तक deliver कर दिया जाएगा लेकिन ये business model consumer को इतना attract नहीं कर पाया क्योंकि ये delivery में काफी slow थे और ये समझ गए कि इसमें margin भी बहुत काम है इसलिए इन्होंने इस idea को drop किया इनका पहला startup venture fail हो गया इनका idea fail हुआ था लेकिन दोनों फिर भी किसी नए idea पर काम गरे थे इस fashion year के time period में ये काफी सारे local shop keeper से connect हुए और local shop keeper से connect हो करके इने एक नया experience आया नय experience से नया business model बनाया और इन्होंने अपने fashion year को convert कर दिया मीशो में मीशो जिसका मतलब होता है मेरी shop इन्होंने एक ऐसा online e-commerce social platform create किया जहाँ पर buyer खुद seller बन सकता था और seller अपने product को इनके platform पे sell कर सकता था तो जो seller अपने product को online platform पे Facebook, WhatsApp, Insta के pages पे sell कर रहा था और जो buyer उन्हें खरीद रहा था अगर buyer को वो product पसंदा था तो buyer भी अपने WhatsApp status पे Facebook पे और Instagram के pages पे उन्हें लगा के उन्हें further sell कर रहा था जिसकी वज़े से उसे भी commission मिल रहा था इस तरह से एक शांदार business model बनाते वे मिशो ने अपने buyer को ही अपना seller बना लिया Facebook, WhatsApp और Instagram के थूँ ये काफी हद तक लोगों के घरों तक पहुँचना शुरू कर चुके है थे और मिशो एक धीरे-धीरे successful brand बन गया और इनके success का idea आप इस बास से लगा सकते हैं कि 2016 के अंदर इन्हे 8th fastest growing startup का award मिला 2017 के अंदर इन्हे top 5th social e-commerce app का award मिला 2018 के अंदर इन्हे top 25th startup talented people का award मिला ये वीडियो पस्ता आईए से like करें, informative लगता करें फीचर में ऐसे ही वीडियो देखना चाहते हैं चैनल को subscribe परिए चलिए मिलते हैं किसी नए वीडियो में किसी नए information के साथ चुल देन, goodbye, take care और वीडियो के लास तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद